नमस्कार आपका स्वाकत एराजनामा टीवी पे मैं पूर्णम आपके साथ केंद्री अग्रम अंत्राले ने लोकसाबा में बताया कि वी सावरकर को भारत रत देने के सुझाव अलग-अलग जगाओं से आते रहते हैं इसके लिए किसी अप्चारिक सुझाव की जरूरत नहीं होती भारत रत्न किसे देना है इस बारे में सरकार फैसला लेती है लोकसाबा में एक सवाल पूछा गया था सरकार ने फीडम फाइटर वी सावरकर को भारत रत्न देने की दिशा में कोई कदम उठाया है कि सरकार को किसी जरूरत रत्न देने की मांग कर चुके हैं महीं कॉंगर्स का कहना है कि सावरकर ने अंग्रेजों से माफी मांगी थी और उन्हें अंग्रेजों से हर मैने साथ रुपे की पेंशन भी मिलती थी गांदी की हत्त्या में उनका नाम आया था ऐसे शक्स को भारत रत्न ने नहीं दिया जाना चाहिए उदर साल दोजा 20 में भारत के संस्कृतिक मंत्राले ने संस्कृत में बताया कि अंडमान और निकोबार प्रशासन के पास ऐसा कोई रिकॉर्ड उपलब नहीं है जिससे यह सपर्षों की सावरकर ने अंग्रेजों से माफी मांगी थी या नहीं उदर ठाकरे ने सितंबर दोजा 19 में वी सावरकर को भारत रत्न देने की मांग की थी एक कारेकर में उन्होंने कहा था अगर सावरकर देश के पहले पदानमंदी बने होते तो पाकिस्तान कभी अस्तिक में नहीं आता हम गांधी और नेरु के काम मुश् something से इनकार नहीं कहते हैं यह कहना ठीक है कि महात्मा गांधी और जवाला नेरु ने देश के लिए युखदान दिया लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि किसी और नेभी राश्ट के विकास में युखदान नहीं दिया इसके साथ बने रहे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद